एक बहुत प्यारी पंक्ती है एक भजन की, उसमें एक भगत कहता है कि प्रभू आप आपने नियम लिया है कि आप व्रिंदावन से बहार कभी कदम नहीं रखोगे, व्रिंदावन से बहार कभी भगवान जाएंगे नहीं, भगवान ने कहा है तो प्रभु जो लोग व्रिंदावन में नहीं रह पा रहे हैं जो व्रिंदावन से बहार है उनका क्या होगा वो विचारे क्या करेंगे तो उसमें ये पंक्ती बोली जाती है कि भक्त भगवान से कहता है तुम कहते हो मोहन व्रिंदावन प्यारा है तुम कहते हो मोहन व्रिंदावन प्यारा है तुम कहते हो मोहन व्रिंदावन प्यारा है व्रिंदावन प्यारा है तो प्रभु हमारा क्या होगा विए एक काम करते है ना आपकी बाठ टूटे ना हमारी टूटे हम व्रिंदावन नहीं रह सकते आप व्रिंदावन से भार नहीं रह सकते तो बीच का रस्ता तो निकालना पड़ेगा तो ये रस्ता क्या है तब भक्त कहता है इस दिल में आजाओ व्रिंदावन बना लेंगे इस दिल में आजाओ व्रिंदावन बना लेंगे तुम रोठे रहो मोहन हम तुम्हे मना लेंगे तुम रोठे रहो मोहन हम तुम्हे मना लेंगे आहों में असर होगा घर बैठे बुला लेंगे और फिर अगली बंक्ती बड़ी प्यारिया है इसी ने कहा बगवान ने पूछा मैं तेरे घर आया तो क्या करेगा ऐसे वैसे नहीं जाता मैं किसी घर जब जाता हूं जब मुझे दिखता कि भई हाँ इसने विवस्ता बढ़िया कर रखिये अच्छी चोकी बिछाई है अच्छा सिंहासन सोने चानली कहां बिठाएगा मुझे तुम कहते हो मोहन हमें कहां बिठाओगे तुम कहते हो मोहन हमें कहां बिठाओगे तुम कहते हो मोहन हमें कहां बिठाओगे मोहन कहते हो मोहन हमें कहां बिठाओगे एक बार तो आजाओ पलकों पे बिठाओगे एक बार तो आजाओ पलकों पे बिठाओगे आहों में असर होगा घर बैठे बुला देगे तुम कहते हो मोहन हमें कहां बिठाओगे बगवान को बिठाने के लिए भिया कितना भी सुन्दर स्थान देदो पर अपनी पलकों पर बिठाओगे हम आपको अपनी रदे में बिठाएंगे हम आपको क्योंकि जो अपनी रदे में भगवान को बिठाता है जो अपनी रदे में ठाकुर्जी को विराजमान करेगा उसके लिए भगवान सारे सुक्स विधा त्याग करके भगवान कहते देख बेटा मैं रहता हूं सिंधु में सागर मुझे सिंधु में रहने की आदत है तो क्या तेरे घर आऊंगा तो इतना जल मिलेगा तेरे पास सिंधु बरावर भक्त ने कहा प्रभू ये तो बहुत बड़ी बात बोल दिया आपने सिंधु तो मेरे पास कहां से आया यहाँ पानी चाहिए तो मैं विवस्ता कर दूँगा आप जितना कहोगे एकाद बाल्टी एकाद टेंकर जो कहोगे वो विवस्ता कर दूँगा पर इससे ज़्यादा तो क्या ही करों वगवार ने का नहीं नहीं मुझे तो सिंधु में रहने की आदत है पर बिटा कोई बात नहीं अगर तू सिंधु न ला सके तो कोई बात नहीं पर तू अपनी आँख से प्रेम के दो बिंदु गिरा देना अश्र बिंदु गिरा देना मैं उसी में समा जाए रहूंगा तो पानी में रहूंगा तो जल में ठाकुर जी को जल में ही रहने की आदत है अब चाहे वो जल सिंधु का हो चाहे वो आँख के अश्र बिंदु का हो पर चाहिए ठाकुर जी को जल ही बिना जैसे मैं बार बार कहती हुई या और देवी देवता दान से खुश हो जाएंगे और देवी देवता तपश्या से खुश हो जाएंगे और देवी देवता तुमारे किसी यग्य से प्रसंद हो जाएंगे पर हमारे जो ब्रज के ठाकुर है ब्रज की जो सरकार है ये तुमारे किसी साधन बारी साधनों से खुश नहीं होंगे जब तक आप इनके लिए भाव से इनको पुकारोगे नहीं इनका आवहन नहीं करोगे इनके लिए रोगे नहीं तब तक इनका हरदय पसीजेगा नहीं पिगलेगा नहीं